Yeah, yeah, yeah.
पिछले वीडियो में हमने फ्लैपी बर्ड का ये गेम बनाया था। इस वीडियो में इस गेम को इम्प्रूव करते हैं लेवल डाल के, Score डाल के और कुछ और एनहेंसमेंट्स करके। सबसे पहले हम इसमें लेवल डालते हैं। लेवल ऐसा होगा कि जब यूज़र एक राउंड कंप्लीट कर लेगा तो ये जो स्क्रॉल की स्पीड है ये हम किसी फैक्टर से इसको बढ़ा देंगे। तो ये करने के लिए हम सबसे पहले एक मेक अ वेरिएबल में जाके एक लेवल नाम का वेरिएबल बनाते हैं और हम कहते हैं कि जब गेम शुरू होगा तो सेट लेवल टू वन यानी फर्स्ट लेवल पर। और उसके बाद जो हमारी विनिंग कंडीशन है इससे स्टॉप ऑल हटाते हैं, क्योंकि हम ये नहीं चाहते कि विनिंग पर गेम ख़त्म हो जाए, हम चाहते हैं कि विनिंग पर गेम दोबारा शुरू हो जाए और उसमें हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल की स्पीड बढ़ जाए। तो यहाँ पर जाकर दूसरी चीज़ हमें करनी है कि हमारे को जो एक्स स्क्रॉल हमने वेरिएबल बनाया था उसको रीसेट करना है। तो हम सेट स्क्रॉल टू ज़ीरो कर रहे हैं और उसके बाद हम कह रहे हैं कि अगर यूज़र गेम ठीक से खेल लेता है तो लेवल जो है उसको एक से चेंज कर देना। और उसके बाद हम यहाँ जो स्क्रॉल की स्पीड है हम वहाँ पर एक ऑपरेटर डाल रहे हैं जिसमें हम कह रहे हैं कि ये स्पीड क्या हो, जो हमारा वेरिएबल है लेवल दैट प्लस जो भी इनिशियल स्पीड थी, तो फाइव की इनिशियल स्पीड प्लस लेवल। तो अब हमारा प्रोग्राम क्या करेगा कि when green flag is clicked वो लेवल जो वेरिएबल है उसको इनिशियल इनिशियलाइज कर देगा विद अ वैल्यू वन। और जब फर्स्ट आइटरेशन में इस हम फॉरएवर लूप में आएंगे तो वो कहेगा change scroll x by five plus level जो कि है वन, तो इसकी स्पीड हो जाएगी सिक्स। और स्क्रोलिंग की स्पीड सिक्स रखते हुए अगर यूज़र कंप्लीट कर लेगा तो यानी कि जो फ्लैपिंग बर्ड है वो ये ग्रीन कलर की फिनिश लाइन टच कर लेगी, तो मैसेज आएगा यू विन ग्रेट जॉब। और उसके बाद स्क्रॉल एक्स को वापस ज़ीरो कर देंगे और लेवल को हम एक से बढ़ा देंगे। तो सेकेंड टाइम जब सेकेंड आइटरेशन में ये लूप चलेगा तब इसकी स्पीड हो जाएगी फाइव प्लस टू सेवन। तो इस इस गेम को खेल के देखते हैं और टेस्टिंग के लिए मैं लूजिंग कंडीशन हटा रहा हूँ ताकि हम ये जो हमने Levels बनाए हैं केवल इसको हम टेस्ट कर पाएँ।
तो यू विन ग्रेट जॉब और उसके बाद हमारा ये लेवल टू शुरू हो गया और इसमें जो है स्क्रोलिंग की हॉरिजॉन्टल स्क्रोलिंग की जो स्पीड है वो बढ़ गई तो गेम थोड़ा सा ज़्यादा चैलेंजिंग हो गया। फिर लेवल थ्री में इसकी स्पीड और बढ़ गई और इस तरीके से जितनी बार यूज़र ये लेवल कंप्लीट करेगा स्क्रोलिंग की स्पीड जो है वो बढ़ती जाएगी। हम इसमें एक चीज़ और करते हैं कि हम ये जो विनिंग मैसेज है यू विन ग्रेट जॉब इसके बदले हम कर देते हैं you win get ready for the next level. और अगर हम इसको और थोड़ा डिफ़िकल्ट बनाना चाहते हैं कि जब लेवल चेंज हो तो और डिफ़िकल्ट हो जाए गेम, तो हम वहाँ क्या कर सकते हैं कि ऑपरेटर में जाके जब भी यूज़र एक गेम कंप्लीट करता है तो लेवल की वैल्यू तो वन से बढ़ती है, पर हम स्क्रोलिंग की वैल्यू को कुछ मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो हम कह सकते हैं कि change the scroll X value initial value five plus level times let's say 1.5। तो इसकी वजह से क्या होगा कि जब लेवल तो वन से बढ़ेगा, पर ये उस जो भी वैल्यू होगी उसको 1.5 से मल्टीप्लाई करके 5 से ऐड कर देगा, तो that will become the scroll की जो स्पीड है वो ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाएगी। हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। ये फर्स्ट लेवल पर है, हमने अभी लूजिंग कंडीशन हटा रखी है, you win get ready for the next level, और नेक्स्ट लेवल पर ज़्यादा हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल की स्पीड ज़्यादा बढ़ गई और ये अब और ज़्यादा बढ़ जाएगी क्योंकि वो हमने एक मल्टीप्लायर डाल दिया है। हम इस तरीके से Levels ऐड कर सकते हैं अपने गेम में। हम विनिंग कंडीशन, पहले तो हम ये लूजिंग कंडीशन वापस ऐड कर देते हैं, और विनिंग कंडीशन को और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हम इसमें फॉर एग्जांपल म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं। तो हम अगर हम साउंड्स में जाते हैं और हम नई साउंड्स को ढूंढते हैं तो हम ये विनिंग कंडीशन एक ऐड कर देते हैं। हम एक लूजिंग कंडीशन का म्यूज़िक भी ऐड कर सकते हैं। तो कोड में जाके हम कह रहे हैं कि जो लूजिंग साउंड है ऊप्स, तो जब अगर वो लूजिंग कंडीशन हो तो वो प्ले कर देना, और हम यहाँ पर कह रहे हैं कि विनिंग कंडीशन पर विन की जो साउंड है वो यूज़ कर देना। तो हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। टेस्टिंग के लिए ये कंडीशन हटा के फिर हम विनिंग साउंड को टेस्ट कर रहे हैं, तो विनिंग साउंड जो है वो भी ठीक चल रही है। हम इसमें ये भी कर सकते हैं कि जब ये लूजिंग कंडीशन हो तो हम इसको थोड़ा और इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, जैसे कि हम कॉस्ट्यूम जो है उसको चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं कॉस्ट्यूम में जाके पैरेट की एक नई कॉस्ट्यूम ऐड कर रहा हूँ।
जब लूजिंग कंडीशन होगी तो इस किस्म से वो एक्सप्लोजन टाइप का हो जाएगा और उसके आसपास इस तरीके की लाइन आ जाएगी। इस लाइन को और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हम यहाँ पे विनिएट डाल सकते हैं और हम कोड में जाके यहाँ पर एक ये ऐड कर देते हैं, switch costume to parrot explode. और अगर अब हम इसको टेस्ट करेंगे तो ये हमारी जो है लूजिंग कंडीशन हो गई। अगर हम लूजिंग कंडीशन में instead of saying you lose हम कुछ कहना चाहते हैं जैसे गेम ओवर, तो हम वो भी कर सकते हैं। Scratch में एक और गेम में एक ये कॉस्ट्यूम है गेम ओवर। Scratch में एक और जो फीचर है वो है Backpack. तो Backpack क्या है कि हम Backpack को खोलकर इसमें कोई भी जो किसी और project में हमने बनाया है स्प्राइट या जो हमने स्क्रिप्ट लिखी है हम उसको कॉपी कर सकते हैं। तो मैं ये गेम ओवर की स्प्राइट जो बनाई थी उसको मैंने Backpack में डाल दिया और उसके बाद मैं अगर अपने करंट गेम में आकर, करंट project में आके Backpack खोलता हूँ तो ये अब मुझे यहाँ पे जो भी मैंने मेरे Backpack पे सामान है वो पड़ा है, तो मैं उसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ ऐड कर देता हूँ। तो मेरे पास अब ये गेम ओवर की स्प्राइट आ गई और ये एक्चुअली अपने कोड के साथ आई है पिछले गेम में कि अगर ग्रीन फ्लैग क्लिक होगा ये इस तरीके से गेम ओवर लिखा हुआ आ जाएगा। और हम यहाँ पे प्रोग्राम क्या लिख रहे हैं, जो हमारा पैरेट का कोड है, जब वहाँ पे लूजिंग कंडीशन आएगी तब हम वहाँ पर एक इवेंट में जाके एक ब्रॉडकास्ट मैसेज कर रहे हैं गेम ओवर का, और हम इसको यहाँ डाल रहे हैं। सेव वाली कमांड हटा देते हैं। वापस गेम ओवर वाली स्प्राइट में हम क्या कह रहे हैं कि जब ग्रीन फ्लैग क्लिक होगा तो ये हिडन होगी, और जब इस स्प्राइट को वो मैसेज मिलेगा गेम ओवर, तब ये गेम ओवर स्प्राइट जो है वो दिखाई देगी। तो हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। तो इस तरीके से जो है ये हमने ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना दिया गेम ओवर वाला सिनेरियो। एक और चीज़ जो हम कर सकते हैं वो है कि हम इसमें Score की कॉन्सेप्ट डाल सकते हैं। तो अगर मैं पैरेट के Score, पैरेट के कोड पे जाता हूँ तो हम क्या कह रहे हैं कि जितनी बार यूज़र एक लेवल कंप्लीट कर लेगा हम Score को फाइव से लेट्स से बढ़ा देंगे। तो हम फिर से वेरिएबल में जाकर एक नया वेरिएबल बनाते हैं Score, और Score को हम कोड में लिख रहे हैं कि set when the green flag is clicked set score to zero और हम विनिंग कंडीशन में जाके कह रहे हैं चेंज Score बाय जो भी आप वैल्यू रखना चाहो, मैं कह रहा हूँ बाय फाइव यानी जितनी बार कंप्लीट होगा उतनी बार जो हमारा Score है वो फाइव से बढ़ जाएगा। टेस्ट करने के लिए मैं लूजिंग कंडीशन हटा रहा हूँ। तो अभी Score ज़ीरो है और जब ये फर्स्ट ख़त्म हुआ तो Score जो है फाइव से बढ़ा और हम नेक्स्ट लेवल पर आ गए, लेवल टू, और इसमें स्क्रोलिंग की जो हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल की स्पीड है वो बढ़ गई। और हम अब जब हमारा लेवल थ्री शुरू होगा Score भी बढ़ गया और लेवल भी बढ़ गया। तो इस तरीके से आप Score ऐड कर सकते हैं। हो क्या रहा है कि ये जो Sprites हैं इन ये थोड़ी सी दिखाई दे रही हैं, तो अगर हम चाहते हैं कि बिगनिंग ऑफ द गेम और एंडिंग ऑफ द गेम में ये Sprites ना दिखें तो हम यहाँ पर एक नई स्प्राइट डाल सकते हैं जिसमें यहाँ पे एक रेक्टेंगल दोनों तरफ होगा। तो एक और project में मैंने एक ये स्प्राइट बनाई हुई है जिसमें कि दो सिंपल वाइट रेक्टेंगल्स हैं। मैं इस स्प्राइट को Backpack में डाल देता हूँ और फिर मैं अपने करंट project में आता हूँ। मैं Backpack रिफ़्रेश करता हूँ तो ये स्प्राइट यहाँ आ गई है और मैं इसको अब अपने करंट project में ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ। तो अभी ये जो है ये साइड में थोड़ा नज़र आ रहा है, तो मैं इस रेक्टेंगल को थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। तो अब जब गेम शुरू होगा तो ये ज़्यादा एलिगेंट लुक जो है इसकी हो गई है। हम एक फाइनल एनहांसमेंट डालते हैं, एक पीछे बैकग्राउंड साउंड डाल देते हैं जो कॉन्स्टेंटली बजेगी। तो उसके लिए हम कहीं भी ऐड कर सकते हैं। मैं बैकड्रॉप पे जा रहा हूँ और बैकड्रॉप पे जाके मैं साउंड्स में जाके चूज़ अ साउंड, तो ये वीडियो गेम वाली साउंड जो है ये मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। project में ऐड करके कोड में जाके मैं इवेंट्स में जाके कह रहा हूँ when green flag is click, control में फॉरएवर, साउंड में प्ले वीडियो गेम वन साउंड। तो अब अगर हम अपना गेम टे-, टेस्ट करते हैं तो ये अब एक ज़्यादा एलिगेंट लुकिंग गेम बन गया है और इसमें Levels भी हैं और Score भी है। प्लस हमने इस वीडियो में ये Backpack की कॉन्सेप्ट भी समझी जो कि बहुत यूज़फुल है, बिकॉज अगर हमारे को कोई स्प्राइट या कोई हमने जो स्क्रिप्ट लिखी है उसको reuse करना है तो हम अपने Backpack में डाल के और projects में यूज़ कर सकते हैं।